दोस्तों नमस्कार। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि अब उद्योग आधार की जगह UDYAM REGISTRATION शुरू हो गया है 1 जुलाई से। दोस्तों मुझे अभी मेरे एक मित्र ने बताया कि भैया ये UDYAM REGISTRATION के लिए क्या कुछ पैसे देने पड़ते हैं, क्या सरकार कोई फीस ले रही है? मैंने कहा जी नहीं, बिल्कुल कोई फीस नहीं ले रही, ये पूरी तरह से free of cost registration है। पर दोस्तों उन्होंने मुझे कहा कि नहीं, मैं तो जब गया था किसी वेबसाइट पर तो वहां पर कुछ पेमेंट भी मांग रहे थे। दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा पूरा प्रोसेस कि कैसे आप सरकार की वेबसाइट पर जाकर फ्री में ये UDYAM REGISTRATION ले सकते हैं। और दोस्तों मैं यहाँ खास तौर से जो Ministry of Micro Small and Medium Enterprises के ऑनरेबल मिनिस्टर हैं श्री नितिन गडकरी जी और Ministry of Micro Small and Medium Enterprises के ऑनरेबल सेक्रेटरी श्री AK. Sharma ji का खास तौर से धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने इतने कम समय में ये UDYAM REGISTRATION का जो पोर्टल है वो शुरू किया और साथ में दो बहुत ही इंपॉर्टेंट यहां पर एक तरह से हमें सिंगल विंडो स्कीम में आने का मौका दिया। जी हाँ दोस्तों, इस UDYAM REGISTRATION में सरकार आपसे ये भी पूछ रही है कि भाई क्या आप जैम पोर्टल में रजिस्ट्रेशन भी कराना चाहते हैं, और साथ में वो ये भी पूछ रहे हैं कि क्या आप ट्रेड्स पोर्टल पर भी अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं। तो मेरा खास धन्यवाद ऑनरेबल श्री नितिन गडकरी जी और ऑनरेबल श्री AK. Sharma ji को। दोस्तों मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस बताऊंगा कि किस साइट पर जाना है और किस स्टेप के बाद क्या स्टेप करना है। मैं अपने कंप्यूटर पर आपको ले चलूंगा और वहां बताऊंगा फ्री में ये UDYAM REGISTRATION लेने के लिए, जो बिल्कुल free of cost है और बिल्कुल बिना किसी डॉक्यूमेंट के अपलोड किए हुए आपको मिल जाएगा। अगले 10 मिनट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं क्योंकि हम साथ में बैठकर कर सकते हैं अपने उद्योग का Udyam registration online free of cost without uploading any document. तो दोस्तों मैं आपको सीधा लेकर चलता हूं अपने कंप्यूटर पर और दोस्तों वहां मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप बिना किसी फीस के, बिना किसी डॉक्यूमेंट के अपलोड किए हुए आप अपना UDYAM REGISTRATION ले सकते हैं। दोस्तों बस वहां चलने से पहले 2-3 खास बात मैं आपको बता दूं कि कुछ इंफॉर्मेशन है वो प्लीज यहां आप अपने पास कहीं पर सेव करके रख लीजिएगा ताकि जब आप फॉर्म भरें तो वो इंफॉर्मेशन आपके पास इजीली अवेलेबल हो। दोस्तों एक तो आपको चाहिए आधार नंबर। आधार नंबर दोस्तों आपको चाहिए अगर आपकी प्रोपरेटरशिप फर्म है तो प्रोपरेटर का, अगर आपकी पार्टनरशिप है तो जो मैनेजिंग पार्टनर हैं उनका आधार नंबर। और दोस्तों अगर आपकी कंपनी है, ट्रस्ट है, सोसाइटी है, LLP है, तो जिसको आप ऑथराइज करेंगे to file this application for Udyam registration, उनका आधार नंबर चाहिए। तो ये हो गया दोस्तों पहली रिक्वायरमेंट। ये अपलोड नहीं करना है आपको कोई भी डॉक्यूमेंट, बस आपको उसका नंबर चाहिए। दोस्तों दूसरी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए यहां पर, आपका जो पैन नंबर है आपके एंटरप्राइज का। आधार तो मैंने बताया आपको इंडिविजुअल चाहिए, और ये पैन चाहिए आपको परमानेंट अकाउंट नंबर, आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका परमानेंट अकाउंट नंबर। दोस्तों तीसरी जो आपको जरूरत पड़ेगी, आपकी जो GST की डिटेल है वो आपको यहाँ अपने पास रख लेनी चाहिए। और दोस्तों एक आपको अपनी डिटेल कहीं सेव करके रख लें अपने कंप्यूटर पर, ताकि वहां से कॉपी करके आप इस फॉर्म में भर सकें। वो चाहिए आपको आपके बैंक का नाम, IFSC code और आपका बैंक अकाउंट नंबर। जी हाँ, नहीं दोस्तों घबराने की कोई जरूरत नहीं है। ये जो Ministry of Micro Small and Medium Enterprises है वो किसी भी तरह से आपके बैंक से कोई पैसा नहीं ले रही है। बस ये डिटेल चाहिए उनको अपने रिकॉर्ड के लिए, और वो इसको कहीं शेयर भी नहीं करेंगे। आपका जो आधार नंबर है उसको भी कहीं शेयर नहीं किया जाएगा। दोस्तों इसके अलावा आप देख लीजिएगा कि आप कौन कौन सी सर्विसेज या कौन कौन सी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज हैं जिनके लिए आपको अपना ये UDYAM REGISTRATION चाहिए। दोस्तों यहां पर आपको NIC code select करने पड़ेंगे, और दोस्तों वो NIC code select करने के लिए Chamber of Indian Micro Small and Medium Enterprises पूरी तरह से आपकी मदद करने के लिए तैयार है। उसका एक बहुत एक डिटेल्ड है दोस्तों ये NIC codes जो हैं आपकी मैन्युफैक्चरिंग या सर्विस एक्टिविटीज के लिए, उसका एक पूरा एक डिटेल्ड सर्कुलर है। वो भी अगर चाहिए और आप Chamber of Indian Micro Small and Medium Enterprises के मेंबर हैं तो हम उसमें आपकी Free of Cost पूरी मदद करेंगे। दोस्तों आज की video में जो हम बात करेंगे वो हम करेंगे उन एंटरप्राइजेस का UDYAM REGISTRATION लेने के लिए जिनके पास अभी तक अपना कोई उद्योग आधार मेमोरेंडम या EM Part 2 नहीं है। जी हाँ दोस्तों, मैं एक अपनी अगली video में आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास ऑलरेडी उद्योग आधार नंबर है तब आप कैसे अपना UDYAM REGISTRATION ले सकते हैं। बट आज की video में हम बात करेंगे UDYAM REGISTRATION उन एंटरप्राइजेस के लिए जिन्होंने अभी तक अपना EM Part 2 या उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है। तो आइए दोस्तों चलते हैं अपना UDYAM REGISTRATION लेने के लिए।
जी हाँ दोस्तों, हम आ गए हैं और हमने टाइप कर दिया है udyogadhaar.gov.in या udyamregistration.gov.in।
दोस्तों, यहाँ पर दो तरह की फैसिलिटीज़ हैं, for new entrepreneurs who are not registered yet as MSME और उनके लिए for those already having registration as EM2 और उद्योग आधार मेमोरेंडम। दोस्तों, हमने सेलेक्ट कर लिया है नई रजिस्ट्रेशन के लिए, क्योंकि मैं एक दूसरी वीडियो बनाकर आपको दिखाऊंगा कि जिनके पास उद्योग आधार मेमोरेंडम है या EM part 2 है उनको कैसे अपना रजिस्ट्रेशन करना है उद्यम में। दोस्तों, यहाँ आपको आधार नंबर डालना है। ये ध्यान रखिए कि अगर आप प्रोपराइटरशिप फर्म चला रहे हैं तो जो प्रोपराइटर है उनका आधार नंबर आएगा। अगर आप पार्टनरशिप फर्म चला रहे हैं तो किसी भी मैनेजिंग पार्टनर का आधार नंबर, और अगर आप HUF में काम कर रहे हैं तो कर्ता का आधार नंबर यहाँ आपको डालना है। दोस्तों, in case of company, limited liability partnership, cooperative society, society या ट्रस्ट के रूप में अगर आप अपना बिजनेस कर रहे हैं तो ऑथराइज सिग्नेटरी का आधार नंबर डाल दीजिए। दोस्तों, आपका जो लिंक है टेलीफोन नंबर, मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से, वहाँ पर एक OTP आ जाएगा, आपको वो OTP यहाँ पर टाइप कर देना है और इसको वैलिडेट कर देना है। दोस्तों, आप ये भी कंफर्म कर रहे हैं कि भाई आप मेरा जो आधार नंबर है उसको मेरे उद्यम रजिस्ट्रेशन के लिए यूज़ कर लीजिए। और सरकार भी कह रही है कि देखिए भैया, आपका जो आधार नंबर का जो डाटा है ना तो हम इसको स्टोर करेंगे अपने पास और ना इसको कहीं शेयर करेंगे। दोस्तों, जब वैलिडेट आप इसको कर देंगे तो आपको यहाँ टाइप ऑफ रजिस्ट्रेशन सेलेक्ट करना है कि आप proprietorship, HUF, partnership, cooperative, private limited company, public limited company, self help group, limited liability partnership, society, trust किस रूप में काम करना चाहते हैं, या इसके अलावा भी कोई अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन में काम करना चाहते हैं तो वो भी आप भर सकते हैं। दोस्तों, अब आपको पैन नंबर डालना है अपने ऑर्गेनाइजेशन का, यानी आप जिस रूप में काम कर रहे हैं उसका पैन नंबर और उसको पैन नंबर वैलिडेट को क्लिक कर दीजिए। दोस्तों, अगर आपका ठीक पैन नंबर है, नाम ठीक है, तो आपका यहाँ उन्होंने कह दिया कि your PAN has been validated successfully. दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद का प्रोसेस अब आप समझिए काफ़ी आपने काम कर लिया है। जैसे ही आपका ये जो पैन नंबर है वैलिडेट हुआ, आपके एंटरप्रेन्योर का नाम खुद लिखकर यहाँ आ जाएगा और आपको मोबाइल नंबर और ईमेल डाल देना है। दोस्तों, यहाँ आप कोई भी मोबाइल नंबर या ईमेल डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो आपके आधार से लिंक हो। दोस्तों, जो पॉइंट नंबर 11 और 12 है, जब आपका GSTN से वेरिफिकेशन हो जाएगा तब ये पॉइंट नंबर 11 यानी ये जो name of enterprise as per GSTN और जो आपकी लोकेशन है, जो आपका यूनिट है, उसकी लोकेशन अपने आप भर जाएगी। अभी ये नहीं भरी है क्योंकि वो GSTN से अभी वेरिफिकेशन नहीं हुआ है।
और दोस्तों अब आपको अपने ऑफिस का एड्रेस यहाँ लिख देना है, जिस एड्रेस पर आपका ऑफिस चल रहा है। तो वहाँ दोस्तों आप कोई फ्लैट नंबर है, ब्लॉक नंबर है, प्रमाइसिस है, कोई बिल्डिंग का नाम है, विलेज का है, ब्लॉक क्या है, कोई रोड स्ट्रीट क्या है, सिटी क्या है, पिन कोड नंबर क्या है, ये सभी आप डाल देंगे। और आप जब स्टेट में ड्रॉप डाउन करेंगे तो अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। जब आप स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे तो डिस्ट्रिक्ट भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। दोस्तों 14वें पॉइंट में, 14 पॉइंट में वो कह रहा है कि भैया आपका कोई प्रीवियस EM2 या UM है वो not applicable है, क्योंकि हम तो भैया अभी नए नए आए हैं अपना UDYAM REGISTRATION के लिए। दोस्तों इसके बाद वो 15th point पर पूछ रहे हैं कि आपका जो स्टेटस है भैया एंटरप्राइज का वो बता दीजिए। उसमें 2-3 चीज़ें वो कह रहे हैं कि भैया आपका इनकॉर्पोरेशन या रजिस्ट्रेशन की डेट क्या है, आपने अभी अपना बिजनेस शुरू कर दिया है या नहीं कर दिया है। उसके बाद दोस्तों आपसे बैंक डिटेल में जो इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है वो आपका जहां यूनिट यानी आपकी जो एंटरप्राइज है उसका जो अकाउंट है वो किस बैंक में है, या अपना अकाउंट नहीं, आपको अपने एंटरप्राइज के बैंक अकाउंट जहां पर है उसका बैंक का नाम लिखना है, IFS code लिखना है और बैंक अकाउंट नंबर डाल देना है। दोस्तों ध्यान रखिए, इस नंबर को देने से आपका कुछ भी नुकसान नहीं होगा, बैंक से आपका कोई एक पैसा भी नहीं कटेगा। दोस्तों 17th point बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो कह रहे हैं कि भाई मैन्युफैक्चरिंग में आप करते हैं या सर्विस में, आप दोनों सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों अलग अलग टाइम पर। यानी जब आप एक्टिविटी ऐड करेंगे तो आप हर एक्टिविटी के लिए बताइए ये मैन्युफैक्चरिंग की है या सर्विस की है। दोस्तों ये बड़े इंपॉर्टेंट, यहाँ पर बहुत ही ध्यान से आपको ये जो अपना 18th जो पॉइंट है उस कॉलम को बहुत ध्यान से भरना है, क्योंकि यहाँ आपको NIC code यानी नेशनल इंडस्ट्री क्लासिफिकेशन आपको यहाँ भरना है। उसमें NIC 2 digit code, NIC 4 digit code और NIC 5 digit code आपको भरना है। और आप यहाँ कोई एक्टिविटी ऐड करेंगे वो आप ऐड कर सकते हैं उसको मैन्युफैक्चरिंग में या सर्विस में। मैंने यहाँ पर 10 एक्टिविटीज़ ऐड करने की कोशिश की और वो 10 की 10 एक्टिविटीज़ दोस्तों मेरी यहाँ पर ऐड हो गई थी। आपको उसके बाद number of persons employed, male, female और अदर जब आप भरेंगे टोटल अपने आप से आ जाएगा। दोस्तों उसके बाद पॉइंट नंबर 20 और 21 जो है कि investment in plant and machinery और इक्विपमेंट और आपका टर्नओवर, वो जब आपकी इनकम टैक्स से डिटेल वेरीफाई हो जाएंगी तब ये खुद ही भर जाएगा। दोस्तों आपको ये नहीं भरनी है, आपको बताना है कि क्या आप गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस में अपने एंटरप्राइज को रजिस्टर्ड कराने में इंटरेस्टेड हैं, आप उसमें येस नो बताइए। वो पूछ रहे हैं कि ट्रेड प्लेट पोर्टल पर भी क्या आप अपने एंटरप्राइज को रजिस्टर्ड कराने में इंटरेस्टेड हैं, आप वहां भी येस नो भर दीजिएगा। वो फिर आपको एक क्लिक करना है submit and get final OTP।
दोस्तों ये आपका जो मोबाइल नंबर आधार से लिंक है उसी मोबाइल नंबर पर एक OTP आ जाएगा, आपको ये भर देना है। एक वेरिफिकेशन कोड जो लिखा है एज it is भर दीजिए, फाइनल सबमिट कर दीजिए। वो आपसे पूछ रहा है कि भाई देख लो, फिर बाद में चेंज नहीं कर पाएंगे। आप उसको देख भी सकते हैं और उसको सबमिट कर सकते हैं। और आपका लीजिए udyogaadhaar.gov.in या udyamregistration.gov.in आपसे कह रहा है कि भाई साहब आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुल हो गया है। वो आपको आपका उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर भी बता दे रहे हैं। और ये लीजिए दोस्तों, आपका उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के लिए वो कह रहे हैं कि भाई हम आपको बहुत जल्द दे देंगे जैसे ही ये वेरिफिकेशन हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों तभी पता चलेगा कि आप किस कैटेगरी में आते हैं बेस्ड ऑन your turnover और investment in plant and machinery. अब दोस्तों आप इसको टाइप कर सकते हैं या फिर सेव कर सकते हैं। लीजिए दोस्तों, लगभग 7 मिनट में आपका उद्यम रजिस्ट्रेशन आपके पास है।
तो दोस्तों आपने देखा कितना सिंपल प्रोसेस है, ना कोई फीस है, ना कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, कंप्यूटर पर बैठना है, कुछ इंफॉर्मेशन भरनी है और 10 मिनट के अंदर अंदर आपका उद्यम रजिस्ट्रेशन आपके पास है। दोस्तों फिर भी अगर आपको कोई संशय, कोई डाउट है, कोई आप मदद चाहते हैं हमारी chamber of Indian micro small and medium enterprises या MSME helpline की, तो आप दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर chamber of Indian micro small and medium enterprises की मेंबरशिप ले लीजिएगा और मैं और हमारी टीम पूरी तरह से फ्री ऑफ कॉस्ट आपका ये उद्यम रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कराने में मदद करेगी। आज के लिए दोस्तों बस इतना, धन्यवाद, नमस्कार।